खबरों में आगे बढ़ते हैं। दिल्ली में congress और aamaadmiparty के बीच गठबंधन पर लगभग फॉर्मूला तय माना जा रहा है। सूत्रों के मुताबिक दिल्ली में aamaadmiparty 4 सीटों पर चुनाव लड़ेगी, वहीं 3 सीटों पर congress अपने उम्मीदवार उतारेगी। सूत्रों के माने तो congress पूर्वी दिल्ली, नॉर्थ दिल्ली, चांदनी चौक सीट पर चुनाव लड़ सकती है। वहीं aamaadmiparty नई दिल्ली, उत्तर पश्चिमी दिल्ली, पश्चिमी दिल्ली और दक्षिण दिल्ली की सीटों पर चुनाव लड़ सकती है। वहीं खबर यह भी है कि Gujarat, haryana और असम में भी aap और congress के बीच सीटों का समझौता हो सकता है। सूत्रों से खबर है कि आज सीटों का औपचारिक ऐलान भी हो सकता है। आपको बता दें कि इससे पहले aamaadmiparty के संयोजक और दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने बुधवार को कहा था कि लोकसभा चुनाव के लिए दिल्ली में सीटों के तालमेल को लेकर aap और congress के बीच बातचीत में काफी देरी हुई है।
सर, congress के साथ अलायंस को लेकर
क्या फैसला हो पाया सर?
देखिए अगले एक दो दिन में क्या होता है।
सर, लेकिन सपा के साथ अनाउंस हो गया है, आपको लग रहा है कि अब तो कल जल्दी अनाउंस हो जाए तो सर क्लियर हो जाए, क्योंकि डिले हो जाएगा।
सर, बहुत डिले नहीं हो गया है।
बहुत डिले हो गया है, बहुत डिले हो गया है, जल्दी होना चाहिए।
सर, कल घोषणा हो जाएगी क्या?
पता नहीं।
मैंने, मैं डायरेक्टली जो है, जो हमारा अलायंस होने जा रहा है या नहीं होगा उसमें इन्वॉल्व नहीं हूँ। मुकुल वासनिक जी की अध्यक्षता वाली कमेटी उसमें इन्वॉल्व है, तो इसलिए जो है मेरा उस पर कोई टिप्पणी करना मुनासिब नहीं होगा।
चलिए इस खबर पे और ज्यादा जानकारी के लिए सीधा रुख करते हैं मेरे सहयोगी अमित पांडे का। अमित, क्योंकि अपने आप में ये बड़ा सवाल बना हुआ था, लग रहा था कि शायद aamaadmiparty भी इंडिया अलायंस को अब छोड़ने वाली है, लेकिन एक राहत भरी खबर आई इंडिया अलायंस के लिए कि aamaadmiparty और दिल्ली के बीच समझौता हुआ है। क्या ये जो खबर आई है 4-3, क्या इसको लेकर दोनों दलों में सहमति बन गई है?
आज जी बिल्कुल रवि, लगातार हम देख रहे थे कि पिछले कई हफ्तों से aamaadmiparty बार-बार ये कह रही थी कि congress सीट शेयरिंग को लेकर सीरियस नहीं है और लगातार दूसरी पार्टियां, खासकर सपा की अगर हम बात करें तो वो उन्होंने भी दो लिस्ट जारी कर दी। तो यही वजह था कि aamaadmiparty जो है congress पर लगातार दबाव बना रही थी। पिछले कुछ दिनों में हमने देखा कि इस तरह की भी खबरें सा-, सामने निकल के आई कि aamaadmiparty एक खासा नाराज है congress से और वो इस गठबंधन से बाहर जाना चाहते हैं, अलायंस को तोड़ना चाहते हैं, और जिसके बाद congress ने दोबारा aamaadmiparty से संपर्क किया और जो हमारे सोर्सेज, जो पार्टी के सोर्सेज हैं, वो ये बता रहे हैं कि 4-3 का फॉर्म, फॉर्मूला जो है उस पर लगभग सहमति बन गई है। aamaadmiparty जो है वो दिल्ली की 4 सीटों पर लोकसभा चुनाव लड़ेगी, जबकि congress जो है वो 3 सीटों पर चुनाव लड़ेगी। सबसे महत्वपूर्ण बात जो है वो aamaadmiparty ने जो जिन सीटों को अपने पास रखा है उसमें साउथ दिल्ली, नॉर्थ वेस्ट, नई दिल्ली और वेस्ट दिल्ली, ये वो सीटें हैं जहां पर aamaadmiparty अपने को मजबूत देखती, देखती है। वेस्ट दिल्ली में यहाँ हमने देखा कि हाल के दिनों में महाबल मिश्रा जो कि congress से एमपी रहे हुए हैं और उनको aamaadmiparty ने शामिल किया और ये माना जा रहा है कि महाबल मिश्रा जो हैं वो वेस्ट दिल्ली से aamaadmiparty की तरफ से जो है उम्मीदवार हो सकते हैं, क्योंकि उनका पुराना लोकसभा क्षेत्र है और ऐसे में अगर congress के साथ अलायंस होता है तो इस सीट पर मजबूती के साथ aamaadmiparty और इंडिया गठबंधन जो है वो बीजेपी को टक्कर दे सकती है। उसके अलावा अगर हम साउथ दिल्ली की बात करें तो साउथ दिल्ली में aamaadmiparty के कई सारे ऐसे विधायक हैं जो ये उम्मीद की जा सकती है कि aamaadmiparty ये चाहती है कि खासकर मंत्री सौरभ भारद्वाज हैं, उन्होंने अपने क्षेत्र में जो काम किया है या जो लगातार ग्राउंड पर जुड़े हुए उनके विधायक हैं, उसका फ़ायदा कहीं ना कहीं aamaadmiparty लेना चाहती है। इसके अलावा अगर congress की अगर हम बात करें तो चांदनी चौक, ईस्ट दिल्ली और ईस्ट दिल्ली और नॉर्थ की जो सीट है वो congress के खेमे में दिया जा रहा है। तो ऐसे में उम्मीद कर रहे हैं दोनों पार्टियां की अलायंस में साथ आने से कहीं ना कहीं जो बीजेपी को टक्कर देने में आसानी होगी।
ठीक है,
लेकिन रही बात जो पुराना रिकॉर्ड है, चाहे हम 2019 को उठा कर देख ले या 2014 को उठाकर देख ले, बीजेपी जो है।
ठीक है, फॉर्मूला फॉर्मूला तय हो गया है चार तीन का, चार तीन का फॉर्मूला बीजेपी को हराने के लिए तय किया गया है। अब देखना यह है कि जब चुनाव होंगे ये फॉर्मूला जीत का फॉर्मूला बनता है या इस फॉर्मूले को लेकर क्या नतीजे आएंगे, ये आने वाला वक्त बताएगा। शुक्रिया अमित तमाम जानकारी के लिए। खबरों में आगे बढ़ते हैं, एक और बड़ी खबर आपको बता दें तो आपको बता दें कि दिल्ली में चार तीन का फॉर्मूला जो है वो तय किया गया। aamaadmiparty चार लोकसभा सीटों पे चुनाव लड़ेगी और congress तीन पे लड़ेगी, क्योंकि शुरुआत में ये खबरें आई थी कि aamaadmiparty और congress के बीच बात नहीं बन रही है, लगातार बयानबाजी भी चल रही थी, लेकिन आखिर में दिल्ली में जो फॉर्मूला तय हुआ है वो है चार तीन का।